So hey guys welcome back once again in my YouTube channel. Guys आपने अक्सर इस तरह के सेंटेंसेस को अपने डेली लाइफ में सुना होगा या यूज़ किया होगा, जैसे मैं अभी भी पढ़ रहा हूँ या मैं अभी तक पढ़ रहा हूँ। यानी दोनों सेंटेंस एक ही है, बस उसको हम अलग अलग वे में बोलते हैं। जैसे मैं अभी भी पढ़ रहा हूँ या फिर मैं अभी तक पढ़ रहा हूँ। वह अभी तक सो रही है। राम अभी तक दौड़ रहा है। हम अभी तक खेल रहे हैं। यानी ऐसे सेंटेंसेस जिसमें किसी काम को हम कहते हैं कि अभी तक कर रहे हैं। तो इस तरह के सेंटेंसेस को जो आपको इंग्लिश बोलना होगा तब कैसे बोलेंगे, तो आज के इस वीडियो हम यही सीखेंगे। तो without any further delay let's begin. तो अभी भी या अभी तक, इन दोनों का मतलब इंग्लिश में होता है स्टिल। यानी स्टिल यहाँ पे आपका एक कंजंक्शन वर्ड है जिसका आपको यूज़ करना है इस तरह के सेंटेंसेस को बनाने में। तो हमारा सेंटेंस बनेगा, मैं अभी भी पढ़ रहा हूँ या मैं अभी तक पढ़ रहा हूँ। Still I am reading. वह अभी तक सो रही है। Still she is sleeping. Ram अभी तक दौड़ रहा है। Still Ram is running. हम अभी तक खेल रहे हैं। Still we are playing. Still के बाद आपको एक कॉमा का यूज़ करना है, देन आपको मेन सेंटेंस बनाना है। राधा अभी तक नाच रही है। राम अभी भी खाना खा रहा है। ये दो सेंटेंस आपके प्रैक्टिस के लिए है। ये दोनों सेंटेंस को ट्रांसलेट करके आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। तो कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो के लाइक ज़रूर करें, और इसी तरह के और वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।